हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TATA POWER के शेयर के ऊपर। दोस्तों दोस्तों TATA POWER में आज एक अच्छी खबर निकल के आई मार्केट के एंड में, जानेंगे क्या है वो खबर और उस खबर के चलते TATA POWER के स्टॉक में आज पाँच परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली। अब दोस्तों तीन सौ रुपये के टारगेट TATA POWER में दूर नहीं है दोस्तों। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आज के दिन TATA POWER में करीबन सत्तर मिलियन के आसपास की वॉल्यूम देखने को मिली। जैसा कि मैं आपको पिछले वीडियो में बताया कि TATA POWER में हाई डिलीवरी परसेंटेज आपको देखने को मिला था। पिछले दिन करीबन TATA POWER में दो सौ मिलियन की वॉल्यूम थी दोस्तों, जो कि आपने आप में एक बहुत बड़ी खबर थी और आप देख सकते हैं आज उस खबर का ब्रेकआउट आप लोगों को देखने को मिला। प्लस एक और मार्केट के एंड में खबर निकल के आई कि TATA POWER को एक ऑर्डर मिला है जो कि नाइन हंड्रेड फोर्टी फाइव करोड़ का है, सोलर पावर प्लांट ऑर्डर मिला है, जिसके कारण TATA POWER में एक अपटिक देखने को मिला। अब दोस्तों TATA POWER के चार्ट्स पर चलते हैं। दोस्तों आज TATA POWER की क्लोजिंग, इधर चलते हैं। TATA POWER की क्लोजिंग दो सौ पच्चीस रुपये बीस पैसे पर आई है दोस्तों। और TATA POWER का आज का हाई दोस्तों दो सौ सत्ताईस रुपये रुपये का था और लो दो सौ पंद्रह रुपये का था। आप देख सकते हैं लो और हाई में कितना ज़्यादा डिफरेंस है दोस्तों। ये एक स्विंग ट्रेडर, इंट्राडे ट्रेडर के मायने हैं दोस्तों। आप देख सकते हैं जिसने लोअर लेवल्स में TATA POWER में इंट्राडे के तौर पर बाइंग करी थी, आज उसको अच्छा खासा रिवॉर्ड देखने को मिला। और आप, मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियोस में भी बताया कि TATA POWER अभी ओवरसोल्ड जोन में है। इसका आर एस आई इंडेक्स पे भी मार्क ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स के आसपास आ रहा है, जो कि एक ओवरसोल्ड ट्रेजेक्ट्री है दोस्तों। और आप देख सकते हैं कि आज जो अच्छा खासा बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिला। वॉल्यूम आप देख सकते हैं इधर वन सिक्सटी सेवन मिलियन की वॉल्यूम, जो कि मैंने आपको पिछले स्लाइड में भी बताई है दोस्तों। दोस्तों अब चलते हैं TATA POWER के इंट्राडे चार्ट्स पर। तो दोस्तों TATA POWER के अपन चार्ट पर आ गए। दो सौ सत्ताईस रुपये पच्चीस पैसे पर TATA POWER के शेयर ने क्लोजिंग दी है। ये एडजस्टेड प्राइस, प्राइस नहीं है दोस्तों, गूगल पे थोड़ा एक दो रुपये ऊपर का डिफरेंस आता रहता है। इंट्राडे के बात करते हैं दोस्तों, आज दो सौ पंद्रह रुपये का लो था TATA POWER के शेयर का, दो सौ सत्ताईस रुपये का हाई था TATA POWER के शेयर का और ओपन दो सौ बीस रुपये का था। दोस्तों TATA POWER का आज शेयर पूरे दिन भर एक रेंज में चलता रहा दो सौ बीस से दो सौ पच्चीस की, और उसके आसपास ही घूमता रहा। और अचानक से जैसे ही न्यूज़ आई तो दो सौ सत्ताईस रुपये का लेवल इसने छुआ, वो करीबन दिन का पाँच परसेंट होता है दोस्तों। आप देख सकते हैं इधर four point eight two percent आ रहा है। काफ़ी बड़ी तेजी दोस्तों आज के दिन TATA POWER के शेयर में देखने को मिली है। दोस्तों मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमने टू फोर्टी थ्री में लिया है, टू फिफ्टी में लिया है, टू सेवेंटी में लिया है। दो TATA POWER दोस्तों ऐसा स्टॉक है जिसको आपको हर डिप में ऐड करना है। हो सके तो आप TATA POWER जैसे स्टॉक्स में एस आई पी भी करें और होल्ड करके रखें दोस्तों। इसके अच्छे खासे आपको रिटर्न देखने को मिलेंगे, क्योंकि अगर आपको रिटर्न चार्ट भी दिखाऊं TATA POWER का तो एक साल में वन नाइन्टी थ्री और आपको छः महीने में इसने 110 परसेंट का रिटर्न दिया है दोस्तों। 110 परसेंट यानी आपका पैसा दुगना हो गया दोस्तों। काफ़ी अच्छा शेयर दोस्तों TATA POWER. इसका 52 वीक लो दो सत्ताईस रुपये का था और अभी करीबन दो सौ सत्ताईस के आसपास कामकाज कर रहा है। काफ़ी अच्छा इसका चार्ट पैटर्न नज़र आ रहा है और लॉन्ग टर्म के भी इसके पाँच सौ रुपये के टारगेट है दोस्तों। अगले तीन से चार साल के अंदर ये स्टॉक पाँच सौ रुपये के तो आराम से चलेगा, वो तो मिनिमम टारगेट बता रहा हूँ, पाँच सौ, सात सौ, नौ सौ, इतने टारगेट्स है दोस्तों TATA POWER के। काफ़ी अच्छे पॉजिटिव है दोस्तों TATA POWER के लिए, ऑर्डर्स मिल रहे हैं, काफ़ी स्पॉटलाइट में है स्टॉक, अच्छी खासी वॉल्यूम हो रही है, हाई डिलीवरी परसेंटेज है दोस्तों। TATA POWER का शेयर दोस्तों अपने पोर्टफोलियो में होना चाहिए, जैसे आपने पिछले साइड में भी देखा, मेरे पोर्टफोलियो में भी TATA POWER का स्टॉक है, मैंने हायर लेवल्स पर TATA POWER को अक्यूमुलेट कर रखा है। आप लोगों को मैं सलाह दूंगा कि TATA POWER के स्टॉक को अक्यूमुलेट करें, काफ़ी अच्छा स्टॉक है, लॉन्ग टर्म व्यू इसका काफ़ी पॉजिटिव है, काफ़ी अच्छा स्टॉक है दोस्तों। आप देख सकते हो दो सौ सत्ताईस रुपये तीस पैसे खाइए। अब कल के इंट्राडे की बात करते हैं दोस्तों। आज दो सौ दो सौ पच्चीस रुपये पे इसने क्लोजिंग दी है, ये थोड़ी एडजस्टेड गलत प्राइस आ रही है। दो सौ पच्चीस रुपये पे TATA POWER के स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है। दो सौ सत्ताईस रुपये का दोस्तों फर्स्ट टारगेट होगा TATA POWER के लिए, दो सौ तीस रुपये का सेकंड टारगेट होगा TATA POWER के लिए और 235 का दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, जिस हिसाब से TATA POWER का स्टॉक आज दिन के हाइस पर बंद हुआ है, मुझे लगता है 235 का लेवल भी आसानी से TATA POWER के स्टॉक में रीच हो जाएगा। आज का दोस्तों मार्केट भी काफ़ी अच्छा था, निफ्टी में करीबन दो प्रतिशत की तेज़ी दोस्तों काफ़ी बड़ी तेज़ी मानी जाती है। निफ्टी में करीबन दो परसेंट की तेज़ी, बैंक निफ्टी में करीबन सात सौ अंकों की तेज़ी, सेंसेक्स में भी करीबन सात सौ अंकों की तेज़ी दोस्तों। काफ़ी अच्छा दिन sharemarket के तौर पर आज रहा। प्लस आज काफ़ी सारे निफ्टी सीपीएसई के स्टॉक्स बढ़े, भेल ने भी आज अच्छी क्लोजिंग दी है सिक्सटी रुपीज़ के ऊपर। वीडियो मैं एक वीडियो बना दूंगा दोस्तों, भेल पर भी आप देख सकते हैं। और दोस्तों TATA POWER के लिए इंट्राडे का स्टॉप लॉस जो है, अब दोस्तों TATA POWER में अब स्टॉप लॉस दो सौ बाईस रुपये का आपको रखना होगा, स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस है दोस्तों। TATA POWER का स्टॉक थोड़े बड़े स्विंग्स देता है। आज भी आप देख सकते हो दो सौ पंद्रह रुपये का इसका एक बहुत बड़ा सपोर्ट था, उस सपोर्ट से स्टॉक ने एक स्विंग दिया जो कि इसको दो सौ बाईस, दो सौ तेईस रुपये तक ले गया। और फिर खबर आई तो दो सौ सत्ताईस रुपये के लेवल्स भी TATA POWER के स्टॉक में अपन को आसानी से देखने को मिल गए दोस्तों। और दोस्तों इंट्राडे आप कर रहे हैं TATA POWER में तो 222 का स्टॉप लॉस लगाना है, 235 एक प्रॉफिट बुकिंग रेंज होना चाहिए, क्योंकि मार्केट में क्या कभी भी ऊपरी स्तरों से बहुत तेज़ी से गिरावट आती है। क्योंकि पिछले दिन आप देख सकते हैं पिछले के ट्रेडिंग पिछले ट्रेडिंग सेशन में जब मार्केट 200 पॉइंट्स पर था तो ऐसी डिप आई मार्केट में कि मार्केट नेगेटिव चले गया और माइनस सेवेंटी पॉइंट्स पर मार्केट की क्लोजिंग आई है। तो आपको अपने प्रॉफिट्स थोड़े थोड़े बुक करके रखने चाहिए अगर आप इंट्राडे है ट्रेडर है। लॉन्ग टर्म के दोस्तों विजन काफ़ी क्लियर है TATA POWER के लिए। 500 के टारगेट्स, जी हाँ दोस्तों 500 के टारगेट्स TATA POWER में अनलॉक होंगे, वो आपको दो से तीन साल के अंदर आराम से TATA POWER के अंदर 500 के टारगेट्स रीच हो जाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो थोड़ा बहुत भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों।